हेलो दोस्तो एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने मिलने वाला है आज की वीडियो में हम बात करने वाला है दो popular dog breed golden retriever versus rotwaller के बारे में और जानेगे इनके बार में कुछ अनोखी बात है तो इस वीडियो क तो दो सबसे पहले जान लेते हैं इन डॉक ब्रीट के बारे में कुछ इस्ट्री के बारे में तो दोस्तो रोट्क की बात करे तो रोटोला का ओरीजिन जर्मनी से है इनको एज ट्रोर डॉट ब्रीट किया गया था कि ये भेडो बकरो और गाय को चरा सके लेकिन कुछ समय बाद बूचर्ज और बिजनसमेन इनको सामान से भरा कार्ट खेतने के लिए यूज करने लगे और आज के समय में ये डॉट ब्रीट स्कॉट लैंड से आते है और इनको 19 सेंचूरी के दोरान ब्रीट किया गया था इन डॉट ब्रीट को ऐस गन डॉट ब्रीट किया गया था जब भी हंटर्स किसी बर्ड या डग का शिकार करता था तो गोल्डन रिट्रिवर जाके उन्हें रिट्रिव करके लाता था और चीए तो ये क्लियर है कि आप गोल्डन रिट्रिवर को ही सिलेक कीजिए क्योंकि ये डॉट ब्रीट काफी लॉयल होती है और आप बेबी के साथ भी काफी आसानी से रह सकती है और बात करें इन दोनों डॉट ब्रीट में से आपको अगर गार्डिंग के लिचिए तो ये पास कर लेते हैं इन डॉट ब्रीट के नेचर के बारे में कि इन डॉट का नेचर के साथ अपने ओनर के लिए और घरवार के लिए दोनों ही डॉट ब्रीट का नेचर काफी अच्छा है दोनों ही डॉट ब्रीट लॉयल प्रोटेक्टिव और इंटेलिजन्ट होते हैं ये golden retriever थोड़ा सा friendly nature होने के कारण आपके लिए socialize जल्दी से हो जाएगा रोटवालर के मुकाबले दोनों ही dog breed को socialize करना काफी आसान और easy होता है आप इन्हें ज़्यादा बान के ना रखे अगर ये ज़्यादा बान के रखोगे आप इन दोनों ही dog breed को तो ये चिड़ चिड़े हो सकते है जिसके कारण ये dog breed aggressive बन सकते है तो हो सके तो इनको ज़्यादा ज़्यादा खुला ही रखे ज़्यादा बान के ना रखे बात करें खाने के maintenance की तो दोनों ही dog breed काफी अच्छे है आप दोनों dog breed को घर का खाना भी दे सकते हो लेकिन अगर आप उनने pedigree भी देते हो तो ये काफी अच्छा रहेगा आप घर का खाना और pedigree दोनों mix करके भी उनको दे सकते है ये काफी beneficial रहेगा उनके लिए बात कर लेते हैं efforts की तो दोनों ही dog breed को efforts करने पड़ेंगे जैसे की exercise, training, socialization इस मामले में थोड़ा रोटवालर पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा उससे training और socialization ज़्यादा अच्छे से करानी पड़ेगी golden retriever के मुकाबले में अब बात कर लेते हैं ये dog breed दूसरे dog breed या फिर दूसरे birds के साथ अच्छे से रह सकते हैं या नहीं तो रह तो सकते हैं लेकिन दोस्तों आपको उनको शुरुआत से ही socialize करना पड़ेगा उनके साथ जिससे की ये उनके साथ friendly रहे अगर बात करें protective nature किसमे ज़्यादा है तो रोटवालर में protective nature ज़्यादा है क्योंकि ये dog breed जल्दी से socialize नहीं होते हैं इस ट्रेंजर के साथ golden retriever इस ट्रेंजर के साथ socialize जल्दी से हो सकते हैं आप इन्हें दूसरों लोगों के साथ socialize जरूर करा जैसे कि आपके friends वे उनके साथ खेलने दीजिए या फिर कोई और dog breed है उनके साथ खेलने दीजिए इनको अलग-अलग ना रखे जिससे की ये aggressive ना बने अगर आप इन्हें freely रखोगे तो ये काफी अच्छे dog breed बन सकते है एड़ेप्टिबिलिटी की बात करें तो दोनों ही dog breed को adaptability में कोई problem नहीं आएगी ये Indian climate में भी काफी अच्छे से रह सकते है exercise की बात करें तो दोनों ही dog breed को कम से कम आप 15-20 minute walking पे जरूर ले जाए और training जरूर दे exercise की मामले में रोटवालर को थोड़ी exercise की ज़्यादा जरूरत पढ़ सकती है अगर आप इन दोनों dog breed में से किसी को adapt करना चाते हो या फिक करने वाले हो तो हमेशा एक बार जरूर सोच लीजिए कि आप इनके जो आगे चलके खर्च होने वाला इनकी vaccination, deworming, इनके food पे वो कर पाएंगे अगर आप इनकी जो vaccination food उस पे खर्चा कर पाएंगे तो ही आप इनके एड़ आप कीजिए क्योंकि अगर आप इन dog breed की vaccination या deworming नहीं कराते तो इसके करन डॉक को आगे चलके काफी problem हो सकती है और दोस्तो अगर आप office जाते हो दिन बर घर पे नहीं रहते हो तो मैं request करूँगा कि आप इन dog breed को एड़ आप ना करे जरुत होती है अगर यह इनको इनकी मदर का मिलक नहीं मिल पाता तो आगे चलके इनको काफी disease या problem हो सकती है तो याद रहे आप एक या देर महीने बादी इन dog breed को एड़ आप कीजिएगा दोस्तों बात करें यह dog breed कौनसे colors में मिल जाएगी आपको तो cream, dark golden, light golden, golden इन colors में आपको golden retriever आसानी से मिल जाएगा और rot wire और black, black and tan में आपको आसानी से मिल जाएगा तो दोस्तों आसा करता हो आपको वीडियो अच्छी लोगी होगी और आपको जरूर फायदे मन होगी अगर आप इन में से कोई dog breed रेड़ आप करना चाहते हो तो और आपको काफी कुछ पता भी चलाओगा तो ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमाने चैनल को सब्क्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो अच्छी लगी ही तो like and share जरूर कीजेगा मिलता हो आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ Thank you for watching